मैं Pooja Vora Global Teachers Academy से आपके साथ आज library science की यूनिट नंबर एट डिस्कस कर रही हूँ। Unit number eight means library automation. Library के काम को इजी करने के लिए कंप्यूटर्स का यूज़ किया जाता है। वहाँ आपको इनके इनपुट क्या है, आउटपुट क्या है, डिजिटल प्रोसेस क्या है, डिजिटाइजेशन क्या है। यहाँ एक इंपॉर्टेंट टर्म आ जाता है डिजिटल लाइब्रेरीज। वो डिजिटल लाइब्रेरीज हमें पढ़नी है। इसके अलावा कितनी बायोमेट्रिक टेक्निक्स यूज़ हो रही है, बार कोड यूज़ हो रहा है, क्यूआर कोड यूज़ हो रहा है, आरएफआईडी टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जा रहा है। आरएफआईडी टैग्स लगा दिए जाते हैं आजकल बुक्स वगैरह पर, या फिर जो कार्ड्स इशू होते हैं, जिससे कि सिक्योरिटी पर्पज से भी ये ईजी रह जाता है और लाइब्रेरी को मेंटेन करना भी ईजी हो जाता है। तो ये सारी टेक्नोलॉजीज में देखनी है। इसके अलावा डिजिटल लाइब्रेरीज देखनी है हमें पूरे वर्ल्ड वाइड। इसके अलावा इंस्टीट्यूशनल रिपोजिटरीज, स्टोर हाउस, ये सारा देखना है, नेशनल भी और इंटरनेशनल भी। तो ये एक ऐसी यूनिट जहां आपको डिजिटाइजेशन, Automation यानी लाइब्रेरी का काम इजी क्या हो, उसके लिए कैसे आपको काम करना है, क्योंकि लाइब्रेरीज जब डिजिटल हो गई है तभी उसकी शेयरिंग डाटा की इतनी ईजी हो सकती है। तो वो सारे के सारे टर्म्स हमें इस यूनिट में देखने हैं जो कि डिजिटाइजेशन से रिलेटेड है। इंडिया में इसकी पेस कैसे इंक्रीज हुई और इंडिया में क्या क्या है, इंडिया का इसमें रोल क्या है। ये रोल है तो बहुत बात का, बट स्टिल हमें इसको इस पॉइंट ऑफ व्यू से भी समझना है। और वर्ल्ड वाइड भी डिजिटल लाइब्रेरीज में सबसे पॉपुलर, सबसे पहली, ये सब कुछ कंटेंट को हमें ध्यान रखना है इस यूनिट में, जो कि है हमारी यूनिट नंबर एट। तो ये एक ऐसी यूनिट है जो कि आपको, अगर आपने यूनिट नंबर सेवन अच्छे से पढ़ी है तो आपको यूनिट नंबर एट बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं लगेगी करने में, क्योंकि इस यूनिट के अंदर वहीं से अगर मेरे को इनपुट आउटपुट या बेसिक टर्म्स क्लियर हो गए हैं तो मुझे डिजिटाइजेशन, Automation या बाकी की प्लानिंग टूल्स पढ़ने में बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होगी। Thank you.